Sports Live देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सचिन। भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच जो कि पुणे में इस समय खेला जा रहा है, इस टेस्ट मैच का टॉस न्यूजीलैंड ने जीत लिया और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। आपको बता दें, टॉस के बाद दोनों टीमों ने अपनी अपनी प्लेइंग इलेवन का ऐलान किया, जहां भारतीय कप्तान Rohit Sharma ने Team India की प्लेइंग इलेवन में हुए तीन बड़े बदलावों की जानकारी दी, जिसमें से एक उम्मीद के मुताबिक KL Rahul से जुड़ी रही। गिल की वापसी के बाद KL Rahul को पुणे टेस्ट की प्लेइंग इलेवन से बाहर कर दिया गया। जहां टॉस हारने के बाद Team India के कप्तान Rohit Sharma ने बताया कि वो भी पहले बल्लेबाजी चाहते थे। इसके बाद उन्होंने टीम को लेकर बात की और बताया कि पुणे टेस्ट के लिए प्लेइंग इलेवन में तीन बदलाव हो रहे हैं। Rohit Sharma ने बताया कि KL Rahul, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव पुणे टेस्ट का हिस्सा नहीं होंगे। प्लेइंग इलेवन में इन तीनों की जगह shubman gill, आकाशदीप सिंह और वॉशिंगटन सुंदर ने जगह बना ली है। shubman gill गर्दन की अकड़न के चलते बेंगलुरु में पहला टेस्ट नहीं खेल सके थे। उनकी जगह मिले मौके को sarfaraz khan ने पूरी तरह से बनाया और डेढ़ सौ रनों की बेमिसाल पारी भी खेली, जिसका नतीजा ये रहा कि पुणे टेस्ट से KL Rahul को तो बाहर होना पड़ा। ठीक ऐसे ही मोहम्मद सिराज की नाकामी भी उन पर भारी पड़ गई। पिछले चौदह टेस्ट पारियों में वो सिर्फ बारह विकेट ही ले पाए हैं। यही एक वजह रही कि टीम मैनेजमेंट ने सिराज की जगह पुणे में आकाशदीप को खिला दिया है। लेकिन सबसे बड़ा नाम KL Rahul, जिसको लेकर के सबसे ज्यादा चर्चा हो रही थी और फैंस भी सोशल मीडिया पर कहीं ना कहीं अपना गुस्सा जाहिर कर रहे थे कि KL Rahul पिछले कई इनिंग्स से जो है Team India के लिए रन्स नहीं बना पा रहे हैं और क्या वो जस्टिफाई करते हैं खुद की पोजीशन को प्लेइंग इलेवन में जगह बनाने पर। और इस चीज़ का भी इंतजार था कि आखिर कप्तान और कोच क्या फैसला लेते हैं, क्या sarfaraz khan को खिलाते हैं या KL Rahul को खिलाते हैं। जिसके बाद जब टीम अनाउंस हुई तो वहां पर KL Rahul तो नजर नहीं आए, लेकिन sarfaraz khan जिन्होंने पिछले मैच में शानदार पारी खेली थी, उनको मौका जरूर दिया गया। फिलहाल कह सकते हैं कि फैंस जरूर इस, आ, इस चीज से सहमति जता सकते हैं, लेकिन इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा।